दिल्ली में होने वाले किसान आंदोलन के लिए किसान पूरी तरह से तैयार हैं। सैकड़ों की संख्या में किसान दिल्ली कूच करेंगे और सरकार के खिलाफ आवाज को बुलंद करेंगे। ये जानकारी किसान संघर्ष समिति के प्रदेश कौनवीर मनदीप नथवान ने पत्रकारों से बातचीत में कही। प्रदेश में कौनवीर ने बताया कि दिल्ली को हरियाणा से जोड़ने वाले सभी रास्तों को पूर्ण रूप से सील किया जाएगा तथा यहाँ देश की आज़ादी के बाद ये सबसे बड़ा किसान का आंदोलन होगा, जिसमें देश भर के सैकड़ों किसान संगठन भाग लेंगे। सरकार के तीन काले कानूनों के चलते किसानों के साथ साथ आम वर्ग को भी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। यदि सरकार ने ये कानून वापस नहीं लिए तो ये सरकार दोबारा कभी केंद्र में वापस नहीं आ पाएगी। सिरसा में चल रहे किसान आंदोलन पर बोलते हुए कहा कि सिरसा में आंदोलन के चलते सरकार के मौजूदा मंत्रियों को गाँव में किसानों के विरोध का सामना करना पड़ रहा है तथा इसका सबसे बड़ा परिणाम ये है कि यहाँ बड़ौदा उपचुनाव में सत्ताधारी पार्टी को किसानों के विरोध के चलते हार का सामना करना पड़ा। खाद की कालाबाजारी पर बोलते हुए कहा कि अधिकारियों की मिलीभगत के चलते खाद की कालाबाजारी की जा रही है। सरकार को ऐसे लोगों पर कार्रवाई करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पंजाब में खाद की कमी जिसके चलते हरियाणा के लोग जब उनकी मदद कर रहे थे तो सरकार किसान आंदोलन को फेल करने के उद्देश्य से उन्हें रोक रही है।
और सताईस को दिल्ली के अंदर किसानों का एक बड़ा आंदोलन होने जा रहा है। उसके संबंध में हमने पूरे फतेहाबाद जिले के अंदर एक अभियान चला रखा है, जिसके लिए तैयारियाँ की जा रही है। अनेक गाँव में हम मीटिंगें कर रहे हैं और बड़ा आंदोलन देश में किसान करने जा रहे हैं। यहाँ से हम लगभग सौ से ज़्यादा ट्राली ट्रैक्टर के से किसान दिल्ली की तरफ रवाना होंगे। उसकी तैयारी के संबंध में आज हम गाँव के अंदर जा रहे हैं। आप देखो, ये तीनों जो कृषि कानून आए हैं, इसके खिलाफ देश में एक बड़ा गुस्सा है और इतना बड़ा आंदोलन होगा, शायद उन्नीस सौ के बाद इतनी बड़ी तादाद में कभी किसान मैदान में नहीं आया होगा। इतना बड़ा आंदोलन देश में होने जा रहा है और तो आप देखोगे लाखों लोग दिल्ली की तरफ जाएंगे और सरकार को अपने इस फैसले को वापस लेना पड़ेगा और ये फैसला हर हाल में वापस करवाएंगे। यदि ये जिले के सौ से ज़्यादा गांव कवर कर चुके हैं, अभी दो तीन दिन अभी और कल हमने एक मीटिंग बुलाई है पूरे ज़िले के जो वर्कर हैं हमारे साथी जो काम करते हैं उनकी, और कल हम फाइनल बता देंगे हमारे कितने साधन जा रहे हैं दिल्ली के लिए और उसकी तैयारियां पूरी है। और एक सबसे बड़ी जो समस्या हमारे क्षेत्र में यूरिया की आ रही है, यूरिया के ऊपर खुल्लम खुल्ला कालाबाजारी हो रही है और पंजाब के किसानों को यहाँ की पुलिस रोक रही है। अंदाज़ा लगाओ, वैसे तो ये सरकार कह रही है एक मंडी एक देश, और अब यूरिया की बात आती है तो पंजाब को पाकिस्तान बनाया जा रहा है, क्योंकि पंजाब का जो आंदोलन है बड़ा आंदोलन है, उसको दबाना चाहती है केंद्र सरकार।
माल गाड़ियाँ नहीं चलाई गई और यूरिया की भारी किल्लत है और यूरिया नहीं दिया जा रहा है जानबूझकर किसानों को परेशान किया जा रहा है। हम कहते हैं पंजाब के किसान को यूरिया मिलना चाहिए और हरियाणा को भी मिलना चाहिए। और यहाँ जो कालाबाजारी हो रही है वो प्रशासन की देखरेख में हो रही है और दुकानदार है जो बड़े दुकानदार है वो टॉपिक दवाई और ग्रोथ प्रमोटर के नाम से कुछ खादें दे रहे हैं और किसानों की खुलम खुला लूट कर रहे हैं और प्रशासन की मदद से सा, सारा काम हो रहा है। यदि हमें कोई दुकानदार ऐसा करता पाया गया तो हम मजबूरन हम उसकी दुकान के सामने धरना लगाएंगे। आप देखोगे हमने पूरी हमारी टीम अब निगरानी कर रही है, हम किसी भी कीमत में यूरिया की कालाबाजारी नहीं होने देंगे। अक्टूबर को बहुत बड़ी रैली हमने सिरसा के अंदर करी थी, आप सारे लोग जानते हो, और इतिहास में इतनी बड़ी रैली कभी किसानों ने नहीं की होगी। जो रैली थी बहुत बड़ी रैली थी और आज भी वो आंदोलन पचास दिन लगभग हो गए चल रहा है। उस आंदोलन का असर ये रहा कि बड़ौदा इलेक्शन बीजेपी हार गई और उस, उस इलेक्शन का मतलब उस, उस आंदोलन का असर ये है कि लोग काले झंडे लेके इनके पीछे घूम रहे हैं, या किसी गांव में नहीं आने, आने, नहीं आने दिया जा रहा है इनको। आप रंजीत चौटाला रानिया के अंदर आया, लोगों ने काले झंडे दिखाए, दुष्यंत चौटाला उचाना के अंदर आया, लोगों ने उचाना के अंदर घेराव किया। और ये पहली बार हो रहा है भी राज करने वाले नेताओं को लोग, लोग इतना बड़ा विरोध कर रहे हैं। ये उसी आंदोलन का मतलब असर है और इन लोगों को गांव में नहीं आने दिया जाएगा। जहाँ जहाँ लोग संगठित हो रहे हैं इनसे सवाल भी करेंगे और इनकी जो झूठ की राजनीति है उसका अंत भी आ गया, इनकी दुकानें बंद होने जा रही है। अभी मैं तो पहले क्या सरकार कंपनियों के पक्ष में खड़ी है, रिलायंस और टाटा के पक्ष में खड़ी है और उनको फायदा पहुंचाने वाली नीति है। और सरकार टस अंग्रेज भी नहीं यहाँ से जाना चाहते थे। जब अंग्रेज राज था तो उनके राज में सूरज नहीं छिपता था, लोग ये कहते थे ये राज नहीं जा सकता। जब देश के लोग लड़े तो अंग्रेजों को भी जाना पड़ा। और ये तो बहुत छोटी चीज़ है, ये इनको भी यदि ये कानून वापस ना हुए तो ये मोदी राज खत्म हो जाएगा, दोबारा कभी भी सत्ता में नहीं आएंगे ये लोग, क्योंकि इतनी इतना विरोध है। आप देखोगे गांव-गांव में विरोध है और यहाँ तक कि औरतें भी मैदान में हैं। बड़ा विरोध देश में इन ताल इन जो तीन काले कानून इनके खिलाफ हो रहा है। को चारों दिशाओं की तरफ से हम सील करेंगे, हमारा फैसला है। और ना दिल्ली में कोई चीज़ जाने देंगे, ना दिल्ली में कुछ आने देंगे। सारे बॉर्डर हम हमने जो चार बॉर्डर लगते हैं हरियाणा के, उनको सील करने का हमने फैसला कर रखा है। चारों चारों दिशाओं से किसान आएंगे और बड़े मैं कहता हूँ जिन आज तक का आज तक का आज़ादी के बाद का सबसे बड़ा आंदोलन होगा। मोदी हारेगा और किसान जीतेगा। आप देखोगे इन काले कानूनों को वापस लेना पड़ेगा। देखिए, कोरोना अभी रैलियां हो रही थी बिहार के अंदर, अभी हमारा जो हरियाणा का उप मुख्यमंत्री है नूह के अंदर वो रैली करके आया है, तब कोरोना कहाँ गया था? अब ये तो कोरोना इस, इस कोरोना काल के अंदर ऐसी कानून लाने की क्या जरूरत थी? जब देश संकट में है, देश बीमारी से ग्रस्त है, तो सरकार किसान के विरोध में नीतियां लेके आ रही है और ये मतलब नीतियों के विरोध करने के लिए किसान मैदान में है। इसका मतलब तो सरकार खुद चाहती है भी कोरोना फैले, लोग इकट्ठे होंगे। लोग इकट्ठे तभी होंगे जब उसका विरोध होगा। विरोध ऐसे कानून क्यों लेके आए गए जब हमारा देश में इतनी बड़ी भयंकर बीमारी है? अभी रुक के लोगों की राय लेके लेके आना चाहिए था। और ये सरकार ही चाह रही है अभी कोरोना के अंदर, कोरोना का जो कहर बरपे, जहाँ के लोगों के ऊपर बड़ी मार पड़ेगी कोरोना की, हमारे को पता है, क्योंकि इनके पास साधन ही नहीं है। ये बस भाषण देते हैं और ना राशन है, एक केवल भाषण है और भाषणों से अब काम नहीं चलेगा। जनता जाग रही है, इन इन लोगों का समय समाप्त हो रहा है और आने वाला समय आप देखोगे एक नई दिशा की तरफ देश बढ़ेगा। नौजवान बड़ी तेजी से सोच रहा है।